हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई चैनल और मैं आज दिन में विल्कुल भी नहीं सो पाई क्योंकि मेरा सोने का जो टाइम था तभी ऐसी सर्विस वाले भायों आगे और उसके बाद मशीन से ड्राइड सर्विस की तो पूरा कच्रा निकल के बाहर गिरा तो मुझे पोछा भी दूप थी और आज भी दूप मतलब आज आए चीटे आए तोड़े लेकिन मतलब दूप में चीटे पड़ते हैं वैसी वाली पारिश आई थी और भी मुष्किल से दो मिनिट के लिए का काम खतम हो गया कपड़े दोने का बैट शीटे चेंज की और यह सब कियान मुझे ब मौसम इतना अच्छा है ना कि पहले से इतनी जल्दी भी सूप जाएगी डालिये तोड़ी क्योंकि मौसम एक्दम साफ एक्दम मौसम अच्छा सा हो गया है मैं काफी दिनों से सोच रही थी कि मैं कुछ पढ़ना स्टार्ट करूं दिन में कुछ भी ऐसा जो मुझे अच्छा लगे तो मुझे वैसे मुझे बगवान की बुक्स पढ़ना बगवान के बजन सुनना यह सब चीजे मुझे बहुत अच्छी लगती है और जिस दिन मैंन मंदीर की सफाई की उसी दिन मेरे जो मंदीर का नीच वाला बागेमान सब बगवान की वोक्स और सब कुछ रखतें तो वहीं पर मुझे एक छोटी सी पुट मेली जिसमें गीता का साह लिखा हुआ है तो वही पढ़ना मैंने स्टार्ट के यह देखो मेले ने आई वरिंदा पर अपन गई ती यह तो प्रशाद और प्रशाद कहतं गर देन लोगों खाके प्रशादी प्रेज में है ने माली दिया है तो प्रशाद ले ने आई थी मेली ने यह सब खा चुके और ममी की गर पर ज्यादा गोरे लगते है कि बहुत जादा लगी हुए इसकी वज़े से यह देखो यह भी बहुत गोरी लगने है वैसे इतनी गोरी यह ने यह देखो मंतर ममी पापा देखा तो इन यह तरा दूर थी अरशाद नावे चाने चाने यह तरा श्राव जाए दाखी खिर्जिश नावाज गोरे नावचा पर जाए इसका गोरे लागते है मुमीन सब गोरो गणा लगो फैर तो मेरे मुमी के अगर की लाइट में सब गोरे बहुत लगते हैं वैसे हम इतने गोरे हैं नहीं सब किरन वरिंदावन जाकर आई और कैसा रहा उसका एक्सपिरियेंस उसको दर्शन करके बहुत जादा अच्छा लगा है कैसा लगा दर्शन करके अच्छा लगा बहुत अच्छा लगा है यह तो जाकर आई वरिंदावन बगवान के दर्शन करके आई और बहुत अच्छा लगा इसको बगवान की मूरत बहुत ही खुब सूरत है मैं तो पता नहीं कब जा पाऊंगे लेकिन किरन तो यह और यह पत कि अप्याते